एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में राजनीति शास्त्र से संबंधित 40 महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे। सभी प्रश्न है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। सभी को बड़ी मेहनत से एकत्रित करके आप लोग को प्रोवाइड करा रहा हूँ। फ्रेंड्स, वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लग रही है, इसलिए वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं 40 प्रश्न। और फ्रेंड्स, लास्ट में हमें कमेंट करके बताइएगा कि क्वेश्चन का लेवल कैसा था। तो पहला प्रश्न आपके सामने है, देखिएगा, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा अनुसूचित जनजातियों हेतु एक पृथक राष्ट्रीय आयोग की स्थापना का प्रावधान किया गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न फिर से देखिए, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा अनुसूचित जनजातियों हेतु एक पृथक राष्ट्रीय आयोग की स्थापना का प्रावधान किया गया था। गेस कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर आपका बी हो जाएगा, नवासीवां संविधान संशोधन के, के द्वारा। प्रश्न नंबर दो को देखिए, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे जरूर याद रखिएगा, हमेशा पूछा जाता है। भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा छह से चौदह वर्ष के सभी बच्चों के लिए शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया? तो इसका सही आंसर क्या होगा, गेस कीजिए। इसका सही आंसर आपका हो जाएगा छियासीवां संविधान संशोधन के द्वारा, बी, इसका दो का बी सही आंसर होगा। ठीक है, प्रश्न नंबर तीन को देखें, किसकी संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा तथा विधानसभा के सीटों की संख्या वर्ष 2026 तक कोई परिवर्तन न करने का प्रावधान किया गया है। जी हाँ, 2026 तक लोकसभा और विधानसभा की सीटों की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। तो यह नियम कब बना था, कौन सा संविधान संशोधन द्वारा बनाया गया था? तो सही आंसर आपका गेस कीजिए इसका क्या हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीन का सही आंसर हो जाएगा आपका चौरासीवां संविधान संशोधन, यानी इसका सही आंसर बी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत के संविधान के तिहत्तरवें संशोधन का संबंध है किससे है? गेस कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा। भारत के संविधान के तिहत्तरवें संशोधन का संबंध किससे है? केंद्र राज्य संबंध से, सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियों से, क्या होगा इसका सही आंसर गेस कीजिए। इसका आंसर डी हो जाएगा, पंचायती राज व्यवस्था से। ठीक है, प्रश्न नंबर चार का सही आंसर हो जाएगा डी। चलिए प्रश्न नंबर पांच को देखते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भारतीय संविधान में संशोधन होता है कितने अनुच्छेद के तहत? ठीक है, तो इसका सही आंसर गेस कीजिए। इसका सही आंसर आपका बी हो जाएगा। ठीक है, धारा तीन सौ अड़सठ के अनुसार, यानी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अनुसार भारतीय संविधान में संशोधन किया जा सकता है। प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश के संविधान से अपनाया गया है या लिया गया है? तो ये साउथ अफ्रीका के संविधान से लिया गया है, इसे भी आप जरूर याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर छः को देखते हैं। प्रश्न नंबर छः आपका सामने है, क्या है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो गेस कीजिए कब हुई थी। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में, यानी इसका ऑप्शन डी नंबर है जो सही हो जाएगा। ठीक है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में हुई थी। प्रश्न नंबर सात जो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मंडल कमीशन ने पिछड़े वर्ग के लिए कितना प्रतिशत आरक्षण दिया है? इसका सही आंसर आपका बी हो जाएगा, सत्ताईस प्रतिशत दिया है। मंडल कमीशन ने पिछड़े वर्ग के लिए कितना प्रतिशत आरक्षण दिया है? इसका सही आंसर बी हो जाएगा, सत्ताईस प्रतिशत। प्रश्न नंबर आठ को देखिए, राज्यपाल विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने व्यक्तियों को मनोनीत करता है? ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर राज्यपाल पूछा जा रहा है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। तो इसका सही आंसर गेस कीजिएगा कि राज्यपाल विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने व्यक्तियों को मनोनीत करता है? तो एक करता है। ठीक है, इसका सही आंसर एक ए, ए हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न नंबर आठ का सही आंसर ए हो जाएगा। प्रश्न नंबर नौ को देखें, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रत्येक राज्य में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों की सूची कौन तैयार करता है? तो कौन तैयार करता है? इसका सही आंसर सी हो जाएगा। प्रत्येक राज्य के राज्यपाल की सलाह से राष्ट्रपति करता है, यानी करता है तैयार कौन? राष्ट्रपति, लेकिन राज्यपाल के सलाह से करता है। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर दस को देखिए। चलिए फ्रेंड्स, तो प्रश्न नंबर दस को देखते हैं। प्रश्न नंबर दस क्या है? संविधान के किस संशोधन द्वारा अनुसूचित जनजातियों के लिए एक पृथक राष्ट्रीय आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है? देखिए फ्रेंड्स, ये प्रश्न रिपीट हो गया है। ठीक है, पहला नंबर प्रश्न भी आपका यही था। ठीक है, गलती से रिपीट हो गया। चलिए खैर कोई बात नहीं, फिर से देख लेते हैं। तो देखिए प्रश्न क्या है, इसका आंसर मैं बता चुका हूं, अभी बताइएगा आप। संविधान के किस संशोधन द्वारा अनुसूचित जनजातियों के लिए एक पृथक राष्ट्रीय आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है? तभी मैंने बताया था, इसका सही आंसर आपका सी हो जाएगा, नवासीवां संविधान संशोधन के द्वारा। प्रश्न नंबर ग्यारह को देखते हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह देखिए काफी इंपॉर्टेंट है। का इसमें कहा जा रहा है कि लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व नहीं होने पर संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति उस समुदाय के दो व्यक्तियों को सदस्यता के लिए नामांकित कर सकता है। जैसा कि सभी जानते हैं कि राष्ट्रपति है जो आंग्ल भारतीय के लिए दो का मन, दो व्यक्तियों को नामांकित कर सकता है। तो इसमें पूछा जा रहा है किस अनुच्छेद के तहत किया जा सकता है, तो अनुच्छेद 331 के तहत राष्ट्रपति कर सकता है। प्रश्न नंबर 12 को देखें। प्रश्न नंबर 12 आपके सामने है कि वर्तमान समय में लोकसभा के 543 सीटों में से कितने सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए अनुसूचित जनजातियों के लिए कितने सीटें आरक्षित है, तो सैंतालीस सीटें आरक्षित है, याद रखिएगा। इसका सही आंसर ए हो जाएगा। प्रश्न नंबर तेरह को देखें। प्रश्न नंबर तेरह आपके सामने है कि भारतीय संविधान के किस भाग में अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्रावधान किया गया है, तो भाग तीन में किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा। भारतीय संविधान के किस भाग में अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्रावधान किया गया है, तो भाग तीन में। प्रश्न नंबर चौदह को देखें। प्रश्न नंबर चौदह आपके सामने है कि संविधान के किस अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा तथा मिजोरम राज्यों के अनुसूचित जनजाति जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में प्रावधान किया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो प्रश्न नंबर चौदह का सही आंसर आपका होगा छठी अनुसूची में प्रावधान किया गया है। कई अनुसूची में? छठी अनुसूची में प्रावधान किया गया है। प्रश्न नंबर पंद्रह को देखिए, पंद्रह नंबर प्रश्न का आंसर बताइएगा क्या होगा। प्रश्न है आपका कि दल बदल निरोधक अधिनियम जिस तिथि को पारित हुआ वह कौन सी थी? यानी दल बदल निरोधक अधिनियम किस तिथि को पारित हुआ था? आपका ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा, गेस कीजिए पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ पचासी। डेट याद रखिएगा पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ पचासी ईस्वी को। चलिए ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर सोलह को देखें। प्रश्न नंबर सोलह है कि भारत में संविधान के निम्नलिखित में से कौन सी एक अनुसूची में दल दल बदल विरोधी कानून विषय का प्रावधान है? यानी दल बदल विरोधी कानून का प्रावधान है जो कैवीं अनुसूची में है, ये पूछा जा रहा है। तो देखिए दस से दल बदल, दस से दसवीं, इस तरह से याद रखें, ठीक है। देखिए बैठ जाता है, अब आपको याद हमेशा रहेगा कि दल बदल कौन सी अनुसूची में है, तो दसवीं अनुसूची में, दस से दल बदल और दस से दसवीं, तो दसवीं अनुसूची में है। प्रश्न नंबर सत्रह को देखें। प्रश्न नंबर सत्रह, विधानसभा में किसी दल के निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर निम्नलिखित में से किसने प्रतिबंध लगाया है? ठीक है, यानी कौन सा संविधान संशोधन के द्वारा यह प्रतिबंध लगाया गया है कि विधानसभा में किसी दल के निर्वाचित सदस्य के दल बदल पर वो दल बदल नहीं कर सकता है। ठीक है, तो वो कौन सा संविधान संशोधन के तरह तहत आपका ये दल बदल है उस पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो प्रश्न नंबर सत्रह का गेस कीजिए सही आंसर क्या होगा, तो इसका सही आंसर आपका ए हो जाएगा। संविधान का बावनवां संविधान संशोधन है जो दल बदल से संबंधित है। ठीक है, संविधान का बावनवां संशोधन, यानी इसका सही आंसर ए हो जाएगा। प्रश्न नंबर 18 को देखें। प्रश्न नंबर 18 है कि अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किस वर्ष हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गेस कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा, तो उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में अखिल भारतीय किसान सभा का गठन हुआ था। प्रश्न नंबर 18 को देखें। प्रश्न नंबर 18 बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष गया वर्ष किया गया था? चलिए गेस कीजिए आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष किया गया था? तो ऑप्शन में 2010, 11, 12, 14, इसका सही आंसर हो जाएगा आपको सी, 2012 में आम आदमी पार्टी का गठन किया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न को देखिए। अगला प्रश्न है कि भारत के किस राज्य में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनी है? तो किस राज्य में? तो केरल राज्य में। ठीक है फ्रेंड्स, केरल में याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर आपका 20 नंबर क्या है देखिए, प्रश्न नंबर 20 है, भाजपा के गठन के पश्चात इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ठीक है, यानी बीजेपी का जो गठन हुआ था, जब बीजेपी का स्थापना हुआ था तो पहले प्रथम अध्यक्ष के बारे में पूछा जा रहा है। इसका सही आंसर गेस कीजिए क्या होगा, इसका सही आंसर आपका ए हो जाए, अटल बिहारी वाजपेयी बीजेपी के प्रथम अध्यक्ष बने थे। ठीक है, प्रश्न नंबर इक्कीस को देखिए। प्रश्न नंबर इक्कीस देखिए, कि भारत में राष्ट्रपति कितनी बार वित्तीय आपात स्थिति की घोषणा कर चुके हैं। गेस कीजिए इसका सही आंसर। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि अभी तक भारत में कितनी बार वित्तीय आपात स्थिति की घोषणा की गई है। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी तक भारत में एक बार भी वित्तीय आपात की घोषणा नहीं की गई है। इसका सही आंसर आपका डी हो जाएगा। ध्यान से याद रखिएगा प्रश्न, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर राष्ट्रपति देश में वित्तीय आपात की घोषणा कर सकता है। अभी तक एक बार भी नहीं हुआ है, लेकिन कौन सा अनुच्छेद में प्रावधान है कि वित्तीय आपात की घोषणा कर सकता है। इसका सही आंसर गेस कीजिए। सही आंसर आपको हो जाएगा अनुच्छेद 360, ठीक है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर 24 को देखिए। प्रश्न नंबर 24 आपके सामने है कि अब तक, यहाँ मिस्टेक हुआ है फ्रेंड्स, अब तक किस राज्य में सर्वाधिक लंबी अवधि तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि अब तक सर्वाधिक लंबी अवधि तक राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लागू रहा है। तो गेस कीजिए इसका सही आंसर आपका बी हो जाएगा, जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में अब तक सबसे लंबी अवधि तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका आंसर गेस कीजिए। प्रथम बार राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लागू किया गया था? ठीक है फ्रेंड्स, तो किस राज्य में गेस कीजिए, तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, पंजाब में प्रथम बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था। चलिए प्रश्न नंबर 26 को देखते हैं। हाँ फ्रेंड्स, तो प्रश्न नंबर 26 को देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर 26 आपका है कि प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया। ठीक है, देखिए ईस्वी सब में सेम है, आपको डेट याद रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी, यानी 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन को। ठीक है, और सब प्रथम बार किस राज्य में किया गया था, तो पंजाब में किया गया था। और कब, डेट याद रखिएगा, 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन को लागू किया गया था। प्रश्न नंबर 27 को देखिए, कह रहा है कि किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन किसी परिस्थिति में अधिकतम कितनी अवधि तक लागू किया जा सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गेस कीजिए प्रश्न नंबर 27 का सही आंसर क्या होगा कि किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन किसी भी किसी परिस्थिति में अधिकतम कितनी अवधि तक लागू की जा सकती है। तो देखिए अधिकतम तीन वर्ष तक लागू की जा सकती है राष्ट्रपति शासन। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है देखिए कि संसद द्वारा प्रस्ताव पारित होने पर किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन एक बार में कितने समय के लिए लागू होता है। तो कितने समय के लिए लागू होता है, तो पहले छह माह के लिए लागू होता है और अधिकतम कितना, तीन वर्ष तक लागू रह सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर जो पूछे कि अधिकतम कितने दिनों तक लग सकता है तो, तो तीन वर्ष तक लग सकता है। और प्रश्न यहाँ क्या था कि संसद द्वारा प्रस्ताव पारित होने पर किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन एक बार में कितने समय के लिए लागू होता है, तो छह माह के लिए लागू होता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर उनतीस को देखें कि राष्ट्रपति द्वारा राज्य में राष्ट्रपति शासन उद्घोषण की कितने दिनों के भीतर संसद की स्वीकृति आवश्यक है। जब राष्ट्रपति राष्ट्रपति शासन की उद्घोषणा कर देंगे तो कितने दिनों के भीतर संसद की स्वीकृति आवश्यक है? तो गेस कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा दो माह, ठीक है, यानी दो माह के भीतर संसद की स्वीकृति आवश्यक है। चलिए प्रश्न नंबर तीस को देखते हैं। प्रश्न नंबर तीस आपका है, राज्य में राष्ट्रपति शासन से तात्पर्य राज्य में किसके शासन से है? जब किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है तो इसे इसका तात्पर्य क्या होता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर गेस कीजिए, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा डी, ठीक है, राज्यपाल, राज्य के राज्यपाल से। प्रश्न को फिर से एक बार समझें कि राष्ट्र, राज्य में राष्ट्रपति शासन से तात्पर्य राज्य में किसके शासन से है? तो राज्य के राज्यपाल के शासन से है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपका सामने है कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने पर राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है? यानी किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है संवैधानिक तंत्र के विफल होने पर, तो यह प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो ये हो जाएगा आपका डी, यानी तीन सौ छप्पन, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत। अगला प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर बत्तीस, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? तो उर्दू है, नेपाली है, कोंकणी है, ठीक है, इसमें भोजपुरी है जो नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स, भोजपुरी को जगह नहीं मिली है। तो प्रश्न नंबर बत्तीस का जो सही आंसर हो जाएगा डी, जबकि मैथिली है, ठीक है फ्रेंड्स। तो निम्नलिखित में से कौन, कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? तो आपका भोजपुरी भाषा है जो नहीं है। प्रश्न नंबर तैंतीस को देखें, किस, किस संविधान संशोधन के द्वारा संविधान, संविधान भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में बोडो, डोगरी, संथाली और मैथिली भाषा को समावेश किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सी, यानी बावनवां संविधान संशोधन के तहत, ठीक है, आपको आठवीं अनुसूची में बोडो, डोगरी, संथाली और मैथिली भाषा को जोड़ा गया। तो टोटल अभी कितना है? तो टोटल बाईस भाषा है, ये भी याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर चौंतीस, चलिए फ्रेंड्स तो प्रश्न नंबर चौंतीस को देखते हैं। प्रश्न नंबर चौंतीस है, उन्नीस सौ पचपन में गठित राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? इसका सही आंसर आपका ये हो जाएगा बीजी खैर, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा कि उन्नीस सौ पचपन में गठित राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर आपका ए हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए काफी इंपॉर्टेंट है, इसका जवाब गेस कीजिएगा कि राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में लाया गया है, यानी इनमें से कौन है जो पहले राज्य सूची में था लेकिन अभी वो समवर्ती सूची में है? तो देखिए आपका बी हो जाएगा, वन है जो पहले राज्य सूची में था अब समवर्ती सूची में है, याद रखिएगा, ठीक है। और देखिए शिक्षा भी है जो समवर्ती सूची में है, इसका ट्रिक मैंने बताया है, स से शिक्षा और स से समवर्ती सूची, इस तरह से आप याद रखिएगा, कंफ्यूजन नहीं होगा। तो वन किस शिक्षा किस सूची में आता है? तो समवर्ती सूची में, शिक्षा समवर्ती सूची में। अगला प्रश्न को देखिए, अगला प्रश्न आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा विषय राज्य सूची में नहीं है? तो देखिए अभी मैंने बताया आपको शिक्षा है जो किसमें है, समवर्ती सूची में है, इसका सही आंसर आपका डी हो जाएगा। प्रश्न क्या था, निम्नलिखित में से कौन सा विषय राज्य सूची में नहीं है? तो शिक्षा है जो राज्य सूची में नहीं है, समवर्ती सूची में है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ईवीएम का प्रयोग भारतीय चुनाव में कब से प्रारंभ हुआ? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ईवीएम का फुल फॉर्म आप लोग को मालूम होगा, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रयोग भारतीय चुनाव में कब से प्रारंभ हुआ है? तो उन्नीस सौ अंठानवे से प्रारंभ हुआ है। अगला प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर अड़तीस को देखें। प्रश्न नंबर अड़तीस आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा काम निर्वाचन आयोग का नहीं है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा डी हो जाएगा, यानी चुनाव के लिए उम्मीदवारों का चयन करना, ये है जो आपको निर्वाचन आयोग का काम नहीं है। बाकी चिन्हों का आवंटन करना, निर्वाचन की तारीखें तय करना, चुनाव की निष्पक्षता को बनाए रखना सभी है जो निर्वाचन आयोग का कार्य है, जबकि चुनाव के लिए उम्मीदवारों का चयन करना इनका कार्य नहीं है। प्रश्न नंबर उनचालीस को देखें। प्रश्न नंबर उनचालीस भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गेस कीजिए इसका आंसर क्या होगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? इसका सही आंसर डी हो जाएगा, अनुच्छेद 324 में है। चलिए प्रश्न नंबर 40 को देखते हैं। प्रश्न नंबर 40 को देखें कि लोक सेवा आयोग का प्रमुख कार्य है, ठीक है। तो लोक सेवा आयोग का प्रमुख कार्य क्या है, गेस कीजिए। ए में भर्ती, बी में प्रशिक्षण, सी में निर्वाचन और डी में प्रशास-, प्रशासन का संचालन। देखिए ऑप्शन बहुत ही करीब से दिया हुआ है, गेस कीजिए इसका क्या काम है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए लोक सेवा आयोग का प्रमुख कार्य है आपका भर्ती करना, ठीक है। तो आपका चालीस नंबर प्रश्न का सही आंसर ए, ए हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर इकतालीस जो इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है कि संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? तो राष्ट्रपति को सौंपता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हम मैंने अभी हम लोग ने अभी इकतालीस प्रश्न को देखे जो सभी राजनीति शास्त्र और सभी इंपॉर्टेंट था। आप एक दो बार इसे देख लें और माइंड में फिट कर लें फ्रेंड्स, इससे हो सकता है एक दो प्रश्न आ भी सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं एक या दो घंटा के बाद करंट अफेयर के साथ फिर मिलता हूँ। देखने के लिए thank you, धन्यवाद।